हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके प्लांट्स ग्रोथ नहीं कर रहे हैं, फ्लावरिंग भी नहीं हो रही है और आपके प्लांट की पत्तियाँ भी पीली हो रही हैं, तो फ्रेंड्स हमें अपने प्लांट का ध्यान रखना है कि अगर हमारा प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है तो मिट्टी में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहले मिट्टी चेक कीजिए, मिट्टी अगर हमारे प्लांट की अच्छी है, उसमें चींटियाँ फंगस नहीं है, उसके बाद फिर हमें प्लांट के ऊपर देखना है कि इसमें मिलीबग, एफिड्स का अटैक तो नहीं है या फिर चींटियाँ ऊपर तक नहीं जा रही हैं, ये सब ध्यान रखना है। ये देखिए मेरा गुड़हल का प्लांट है, इस पर बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ही चार पांच फूल रोज़ मिल जाते हैं मुझे। और इसके गुड़हल के फूल भगवान हनुमान जी को और माता दुर्गा जी को बहुत ही ज़्यादा चढ़ाए जाते हैं। तो ये बहुत ही एक शुभ प्लांट भी इसको कह सकते हैं और एक मेडिसिनल प्लांट भी है ये। देसी गुड़हल बहुत ही अच्छा होता है लगाना, क्योंकि अगर आप हाइब्रिड लगाएंगे फूल तो वो पूरे साल देगा, लेकिन उसके फूल मैं नहीं मानती कि वो भगवान जी को चढ़ाएं, क्योंकि ये जो देसी गुड़हल के लाल फूल होते हैं यही भगवान को चढ़ाए जाते हैं। तो आप ये प्लांट ज़रूर लगाइए। अगर हाइब्रिड भी आप लगाते हैं तो वो भी लगा लीजिए, बट आपके पास एक दो प्लांट ये भी होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही मेडिसिनल, इसमें प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा हैं। इसके पत्ते फूल हमारे लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ फ्रेंड्स इसके बारे में कि ये हम इसको कैसे अपने उपयोग में ला सकते हैं। और ये है फ्रेंड्स इसको दूसरा, इसको सनलाइट जितनी ज़्यादा देंगे उतनी ही ज़्यादा ये फ्लावरिंग करेगा। देखिए जितने भी मेरे प्लांट्स हैं बहुत सब पे ही फ्लावरिंग हो रही है। और फ्लावरिंग लाने का एक होता है फ्रेंड्स कि आप फर्टिलाइज़र तरह तरह के चेंज कर करके फर्टिलाइज़र दीजिए। मिट्टी देखिए चेक कीजिए, मिट्टी थोड़ी मॉइस्ट रहनी चाहिए, एकदम मिट्टी सुखानी नहीं है। और रेगुलर पानी भी नहीं देना है कि इसमें पानी ही भरा रहे हर टाइम, उससे भी हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है और पत्तियां भी पीली होने लगती हैं। और अगर आपको अपने प्लांट से फ्लावरिंग लेनी है, ऐसे हरी भरी पत्तियां करनी है, तो टाइम टाइम पर फर्टिलाइज़र दीजिए। मैं फ्रेंड्स क्या क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ हर बार मैं वीडियो शेयर करती हूँ। देखिए कितने चार पांच जो भी प्लांट हैं वो बहुत ही हेल्दी हैं। ये है आज का जो बेस्ट फर्टिलाइज़र है जो माली लोग नर्सरी में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये आप हर मौसम में दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सर्दी गर्मी बरसात में दें, तो आप इसको किसी भी मौसम में दे सकते हैं। क्वांटिटी का ध्यान रखना है, कैसे देना है और कैसे बनाना है। तो अब देखते हैं फ्रेंड्स सरसों की खली में क्या क्या पाया जाता है। सरसों की खली में protein, potassium, phosphorus, nitrogen, magnesium, calcium, manganese, iron, zinc, copper, amino acid इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में है। इसमें सारे न्यूट्रिएंट हैं जो हमारे प्लांट को चाहिए होते हैं। अब देखिए इसको बनाना कैसे है। मैंने इसमें फ्रेंड्स पानी लिया है और इसमें मैं थोड़ा ही बनाऊंगी, आप अपने पौधों के हिसाब से बना सकते हैं और ज़्यादा प्लांट हैं तो ज़्यादा भी बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है, तीन चार पीस मैंने इसमें डाल दिए हैं सरसों की खली के।
और फिर आप इसको छः सात घंटे भी छोड़ सकते हैं, दस बारह घंटे भी छोड़ सकते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा छोड़ते हैं हम इसको, इसमें स्मेल भी हो जाती है। तो ऐसा कोई वो नुकसान नहीं करती है, लेकिन मैं इसको कम ही टाइम के लिए छोड़ दूँगी, बारह घंटे के लिए मैं इसको छोड़ूँगी और फिर अपने प्लांट्स में इसको फर्टिलाइज़र के रूप में देना है। इसमें आप डीएपी के कुछ दाने भी डाल सकते हैं। ये देखिए दो तरह की होती है, बहुत सस्ती है, ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं और जो आपकी लोकल नर्सरी है उस पर भी ईजिली मिल जाएगी। तो ये एक ब्लैक कलर के, थोड़े डार्क कलर के हैं और एक येलो, सेम ही रिजल्ट है दोनों, कोई भी आप ले सकते हैं। और इसमें से सरसों का तेल निकाल कर जो ये वेस्ट बनता है, बचता है, यही सरसों की खली होती है फ्रेंड्स। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे प्लांट्स के लिए। और ये देखिए ये तैयार हो चुका है मेरा fertilizer. ये फ्रेंड्स इसको 10-12 घंटे हो चुके हैं, अब हम इसको अपने प्लांट में देंगे। इसको देने का बस यही है कि आप इसका गाढ़ा घोल मत दीजिए प्लांट्स में, क्योंकि वो नुकसान भी कर सकता है फ़ायदे के बजाय, इसलिए इसको पतला सा घोल बनाकर ही अपने प्लांट्स में दें। तो अभी देखिए मैं कैसे कर देती हूँ फ्रेंड्स। और इसको आप सब्जी, फलों के और जो फ्लावरिंग के आपके प्लांट्स हैं सभी में दे सकते हैं। हाँ, इंडोर प्लांट्स में इसको अवॉइड कीजिए, उसमें मत दीजिए, क्योंकि जो सन लविंग प्लांट हैं बाहर धूप में रहते हैं, उसी में आप इसको यूज़ करें। और अगर मई जून में इसको बनाते हैं फ्रेंड्स, अगर मिट्टी के बर्तन में इसको बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है, तो वो ठंडी खाद बन के तैयार होती है। ये देखिए मैंने एक लीटर पानी लिया था, इसमें थोड़ा ही पचास साठ एम एल के आसपास मैंने सरसों की खली मिलाई है और इसको मिला करके आप सभी प्लांट में दे सकते हैं। गुड़हल, मोगरा, अपराजिता, चांदनी और फ्रेंड्स चंपा, जो आपके बोगनवेलिया हैं, अलमांडा है, जो भी प्लांट्स हैं मैं इनमें सभी में इसको यूज़ करती हूँ। आप भी सभी प्लांट्स में थोड़ा थोड़ा सा दे सकते हैं और इसको आप पंद्रह बीस दिन में दोबारा यूज़ कर लीजिए, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आप कम मात्रा में, कम क्वांटिटी में पतला सा घोल बना कर देंगे तो आप इसको तो फ्रेंड्स सरसों की खली अपने फ्लावरिंग प्लांट्स में ज़रूर यूज़ कीजिए।
पंद्रह बीस दिन में दोबारा रिपीट कर सकते हैं।
एक महीने में एक बार या पंद्रह बीस दिन में ज़रूर इसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा fertilizer है, उसको भी आप पंद्रह दिन में अपने प्लांट में देते रहेंगे तो ऐसे भर भर के आपको फ्लावरिंग मिलेगी। और गुड़हल, मोगरा, जो भी हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उन सब में इसको यूज़ कर सकते हैं। फ्री का fertilizer है फ्रेंड्स, ये है केले के छिलके। केले के छिलके में बहुत अच्छी मात्रा में पोटेशियम, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, कैल्शियम बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। आयरन भी फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में, ताकि इससे क्या होगा, हमारे प्लांट की बिल्कुल पत्तियां भी पीली नहीं होंगी और हमारे प्लांट में अच्छे से Growth होगी और कलियां बनेंगी। तो इसमें अच्छी मात्रा में पोटेशियम है फूल खिलाने में, जो हमारे प्लांट की मदद करता है। तो ये fertilizer आप दस पंद्रह दिन में ज़रूर अपने प्लांट में यूज़ कर सकते हैं। फ्री का fertilizer है और केले के छिलके आप सुखा कर भी ऐसे रख सकते हैं और फिर पाउडर बना करके एक एक चम्मच अपने फ्लावरिंग प्लांट्स में दे सकते हैं। तो बरसात के मौसम में ड्राई फॉर्म में देंगे तो बहुत ही अच्छा है। अगर आपकी मिट्टी गीली है, अगर गीली नहीं है तो फिर आप ये ऐसे ही लिक्विड fertilizer बना कर दीजिए। और ये देखिए मैंने भिगो कर रखा था इसको, तो चौबीस घंटे हो गए हैं, क्योंकि मैं कोई भी fertilizer तैयार करके रखती हूँ तो टाइम टाइम पर उसको देती रहती हूँ। अभी फ्रेंड्स ये छिलके आप निकाल लीजिए, क्योंकि थोड़ा बारिश का मौसम है, कोई फंगस या चींटियाँ हमारे प्लांट में ना लगे तो इनको थोड़ा सा आप मिट्टी में मत डालिए, या तो छान सकते हैं, नहीं तो ऐसे आप निकाल दीजिए अगर एक दो छिलका इस, इसमें आ गया है तो। अब ये देखिए मैंने पानी में थोड़ा ही मिलाया है ये, और ये देखिए फ्रेंड्स अब मैं प्लांट में दूंगी। तो मैं टाइम टाइम पर अपने प्लांट्स को फर्टिलाइज़र चेंज कर करके देती रहती हूँ, उसी की वजह से प्लांट की बहुत अच्छी Growth होती है। और अगर आपके प्लांट पे एफिड्स या फिर चींटियाँ वगैरह हैं उसके लिए आप स्प्रे कीजिए। आप बेकिंग सोडा का यूज़ कर सकते हैं, आप नीम ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप सोप पानी में मिलाइए, घोलिए और पतला सा घोल बनाकर वो तेज़ स्पीड से स्प्रे कर दीजिए, अपने आप ही मिलीबग नीचे गिर जाती है। मेरे अभी किसी भी प्लांट पे मिलीबग नहीं है, तो सेफ़ है मेरे सारे प्लांट, हेल्दी हैं, आप देख ही सकते हैं। तो ये फर्टिलाइज़र बनाइए, दो बेस्ट फर्टिलाइज़र हैं ये हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए। और फ्रेंड्स यही थी आज की वीडियो। अगर ये जानकारी अच्छी लगी है और तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे।